तीस सेकंड में LCM Kaise Nikale, बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर अब समझते हैं कि दोस्तों मैंने यहाँ पर किया क्या। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिंपल सा एक काम किया, मैंने मेरा LCM का कॉन्सेप्ट यहाँ पे लगाया। आपका कौन दे रखा, पच्चीस चालीस साठ दे रखा है। देखिए पच्चीस के हम प्राइम फैक्टर करते हैं, ठीक है। प्राइम फैक्टर में क्या करते हैं, इनको हम प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं। तो पच्चीस आपका किससे, पाँच से डिवाइड होगा, कितना, पाँच बार पाँच, पाँच से डिवाइड आपका एक बार होगा। चालीस में देखिए हमने डिवाइड किया अपना टू का, तो ये कितना, इतने टाइम आया। अगेन इसमें हमने टू का डिवाइड किया, इसमें अगेन टू का डिवाइड किया, ठीक है। यहाँ पे इसमें देखिए टू का डिवाइड किया, इसमें टू का डिवाइड किया, इसमें थ्री का डिवाइड किया। अब आपका LCM Kaise निकाला जाता है, बिल्कुल सिंपल है। पहले वो देखा जाता है जो आपका तीनों में कॉमन है, उस फैक्टर को देखा जाता है। तो यहाँ पे फाइव यहाँ है, यहाँ है, यहाँ है। उसके बाद अगेन आपका उस फैक्टर को लिया जाता है जो कि दो में कॉमन है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, पहले उस फैक्टर से इन तीनों को डिवाइड कर दिया, यानी पहले उस नंबर को मैंने लिया जो कि जिसका डिवाइड इसमें भी हो रहा है, इसमें भी हो रहा है, इसमें भी हो रहा है। यहाँ पे फैक्टर का मतलब क्या है आपका, डिवाइड होना, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे उसको लिया जो कि केवल दो में हो रहा था, यानी टू को लिया, आ, और मैंने हालांकि टू की जगह क्या ले लिया, टू मल्टीप्लाई टू ले लिया। देखिए यहाँ पे टू मल्टीप्लाई टू आपका दोनों कॉमन आ रहा है, तो उसको डायरेक्ट ले लिया। उसके बाद मैंने उस फैक्टर को लिया जो कि सिंगल है, यानी केवल इसका फैक्टर हो, यानी केवल जिसका इसमें डिवाइड हो रहा हो और केवल इसका इसमें डिवाइड हो रहा हो। तो यहाँ पे देखिए मैं दोबारा आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे पहले हमने क्या किया, उस फैक्टर को लिया जो कि तीनों में कॉमन है, उसके बाद उस फैक्टर को लिया जो कि दो में कॉमन है, ठीक है। उसके बाद हमने देखा जो पीछे बचे सिंगल फैक्टर उनको ले लिया, सॉरी थ्री, इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो देखिए यहाँ पर ये फाइव आपका बच गया, ठीक है। इनका मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई कैसे, फाइव मल्टीप्लाई फाइव ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई आपका यहाँ पर ये कितना, एट, कितना हो जाए अब two hundred, two hundred multiply three आपका सिक्स हंड्रेड। तो ये वैल्यू आज LCM का ऐसे निकल जाता है। धन्यवाद।